हेलो फ्रेंज माने में देबंजेन आज हम बात करेंगे करनाटका बैंक के बारे में और इन्हों ने एक और न्यू ब्रांच ओपन किया है तो उसी के बारे में जानेंगे ताकि आपको भी आइडिया आ सके इस बैंक के ग्रोथ के बारे में और ये एक प्राइवेट सेक्टर क बैंक है इसका अगर आप स्टॉक का प्राइस देखेंगे तो काफी प्रेशर आये था बीच में लगबग सभी बैंकिंग स्टॉक नीचे की तरफ ही है लेकिन इस टॉक को अगर आप देखेंगे तो एक ही जगह पे अब यह बॉटम बना रहा है और यहां से फिर से ग्रो करन में 130-140 के करीब फिर से सेल कर दें तो यह भी एक अच्छा मिंस पोजिशन है इसके नीचे अगर मिलता है तो आप नीचे ज़रू लिजेगा लेकिन लॉटम के लिए भी अगर देखेंगे तो काफी अच्छा स्टॉक है और यहां से लगबग 20-30% मिडियम टू एक साल के अ एवरी येर ये कंपनी देती हैं ब्रांचेस काफी ज्यादा है काफी अच्छा प्रॉफिट कर रही है इसका अगर आप फाइनेंशल की बात करेंगे तो financials काफी अच्छे हैं 1400 करोड के करीब इसका sales का turnover था पहले 1443 के करीब था और net profit देखेंगे तो 163 का इनका net profit आये जो की काफी बेतर है पहले से पहले 11 का था क्योंकि NPS के कारण कम आये था तो profits काफी अच्छे हो रहे हैं दूसरी बेंक अगर आप देखेंगे तो losses दिखा रहे हैं NPS ज्यादा आ रहे हैं काफी means fraud हो रहे हैं तो इस company का कुछ अच्छा ही देखने को आपको मिल रहा है इसका अगर आप branch की बात करेंगे तो इन्होंने एक और branch start किया है और वो 816-816 इस branch को पकड़ कर हो गया है और इन्होंने open किया है बिलगी में तो काफी अच्छी growth देखने को मिल रही है काफी branches इन्होंने open किया है तो long term के या short term के नजरिये से भी आप stock को ले सकते हो ताकि अच्छा घासा return इस stock में आने वाले समय में देखने को मिले है तो यही एक news बता नहीं थी और जिसके पास भी यह stock के आप थोड़ा hold कर सकते है यहां से थोड़ा उपर जब market और banking sector का जो index है वो उपर जाएगा bank nifty तो आपको काफी अच्छा इस stock के अंदर भी rally देखने को मिल सकती है तो आज इसी के बारे में बताना था और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करेगा और हमारे चैनल को subscribe करेगा ताकि इसी important updates आप तक हम पहुचाते रहें चलिए thank you